Hello friends, welcome to ProTalent and I'm Nitin Parmar. My dear students, today in this current affair module, we are going to look up 10 important questions for the day. 10 महत्वपूर्ण क्वेश्चंस जो आपके करंट अफेयर में मदद करेंगे। आपकी जो CLAT की परीक्षा है उसका पैटर्न बदल चुका है। इस बदलते हुए पैटर्न के अंदर आपको इस तरीके का करंट अफेयर जो हम आपके सामने लेकर आए हैं वो काफ़ी मदद करेगा। हम हर इंडिविजुअल क्वेश्चन के साथ बहुत सारी काम की न्यूज़ आपको सुनाएंगे। Let me start to talk about the first question. Question number 1. Narendra Modi has proposed that African Union should be given full membership of G20. I'm sure you know India is a president of G20 in this year. Yes or no? दिसंबर से लेकर अभी तक अपन भैया G20 के प्रेसिडेंट हैं। Yes or no? और G20 की जो भी फाइनल मीटिंग है सितंबर महीने में होने वाली है। थीम क्या रखा है भैया, जल्दी बताइए। G20 समिट जो 2023 की है उसकी थीम क्या है, ठीक है ना? That's your question. G20 में कितने कंट्रीज है? सवाल यहां पे कुछ और है, अफ्रीकन यूनियन में कितने कंट्रीज है? मोदी साहब ने प्रपोज किया है कि अफ्रीकन यूनियन उसका पार्ट होना चाहिए क्योंकि यूरोपियन यूनियन उसका पार्ट है, ठीक है। समझिए दोस्तों, सबसे पहले समझते हैं कि ये G20 group of countries कौन-कौन से हैं, ठीक है। ये रहे आपके सामने G20 कंट्रीज, ठीक है, जिसमें 19 countries plus 1 European Union is a part of it. Yes और नो, ठीक है। अब इसमें बात हो रही है that we must add African Union just like European Union is included. दोस्तों अभी G20 के अलग-अलग जगह पे अलग-अलग तरीके की मीटिंग हुए थे। टूरिज्म मिनिस्टर्स की मीटिंग हमारे जम्मू कश्मीर में हुई थी, जहां पे 5 कंट्रीज नहीं आए थे। Yes और no? Please comment box में बताइए वो 5 कंट्रीज कौन से थे। एक तो चाइना था, दूसरा आपका सऊदी अरेबिया था, यस और नो, ठीक है। बाकी 3 बता दीजिए जल्दी, ठीक है ना। चलिए ग्रेट। अब आप ये देखिए कि क्या इस G20 में पाकिस्तान उसका मेंबर है क्या, ये बड़ा सवाल है, ठीक है। दोस्तों मोदी साहब ने प्रपोज किया है that African Union should be part of this G20 countries. सवाल पूछा है कि अफ्रीकन यूनियन में कितने कंट्रीज होते हैं, अफ्रीकन यूनियन में इनमें से कितने कंट्रीज है भैया? अफ्रीकन यूनियन में सबसे ज्यादा 55 कंट्रीज है। तो अब ये भी बता दीजिए यूरोपियन यूनियन में कितने कंट्रीज है, ठीक है ना। चलिए आपके सामने अच्छे अच्छे क्वेश्चंस क्रिएट हो रहे हैं। G20 का कोई परमानेंट you can say secretariat नहीं है। जो कंट्री उसका प्रेसिडेंट बनेगा उसकी प्रेसिडेंसी वही उसका सेक्रेटेरिएट बनेगा। इस बार की थीम क्या है वो बता दीजिए, यूरोपियन यूनियन का क्या दुनिया है वो बता दीजिए, ठीक है ना। चलिए ग्रेट, यूरोपियन यूनियन में कितने कंट्रीज है, चलिए आपके सामने ये रहा सब कहानी। अफ्रीकन यूनियन का ये उसका फ्लैग है, और ये उनके करंट चेयरमैन है। The current president of African Union is this gentleman. ठीक है, नाम आपको पता है क्या? ये रहा आपके सामने पूरा अफ्रीका, उसमें से southern Africa, central Africa, East Africa, West Africa, North Africa, ये सब मिला जुला कर बहुत सारे कंट्रीज एक अफ्रीकन यूनियन का पार्ट बनते हैं। दोस्तों आपको पता होगा कि अभी ये जो एक बीच में रीजन है जिसको कहते हैं साहेल रीजन, इस साहेल रीजन में काफी दिक्कतें चल रही है। दोस्तों इस साहेल रीजन में आता है Mali, Dominican Republic of Congo, Sudan, South Sudan, ये सब कंट्रीज उस पार्ट में आता है। और वहां पे पिछले कुछ समय से काफी ज्यादा मिलिट्री कू चल रही है। कहीं ना कहीं कोई ना कोई मिलिट्री ग्रुप आकर वहां लड़ाइयां करता रहता है। ठीक है, तो दोस्तों ये आपको पता होना चाहिए यहाँ पे। ठीक है, इधर आपका एक इथियोपिया भी आता है, इथियोपिया और एरिट्रिया की लड़ाइयाँ चल रही है, सोमालिया का अपना अलग प्रॉब्लम, सूडान और साउथ सूडान का अपना अलग प्रॉब्लम, माली का अलग प्रॉब्लम, कितने सारे दिक्कत है। क्या आपको इन सब के बारे में जानकारी है? अगर नहीं है तो क्या आप चाहते हैं हम आपके लिए अलग से एक स्पेशल वीडियो बनाएं कि पूरे अफ्रीका में लड़ाई क्या चल रही है? अगर हाँ तो कमेंट बॉक्स में हमें बताइए, will be more than happy to make that. So आपका एक और होमवर्क, ये भाई साहब का नाम बताइए और आपकी नोट्स को एनरिच करिए। हमारे साथ करंट अफेयर का मॉड्यूल पढ़ते पढ़ते अपनी नोट्स बनाइए और नोट्स को एनरिच करिए। Question number 2, which country's leader, you can say, left people confused recently by saying this at one of the very important speech? He said, God save the Queen, man. ठीक है, this is how he said, God save the Queen, man. This is what the president of USA said. Now people got confused, people got perplexed that Queen is already dead. And now the UK is ruled by the king. The, Cha-, the King Charles III, he is ruling it and the Queen is not there. So what was he referring to? Was he referring to the Queen of UK or was he referring to Queen of Connecticut or which queen? <laughs> People were confused. है ना? People were confused. Question number 3 in front of you is, which district of Meghalaya was once known for Meghalaya's rat hole coal mining and which was banned by National Green Tribunal in April 2014, and due to which large number of children are able to put their time in, into education? ठीक है, so we are talking about the place called, you can say, East Jaintia. I'm sure you have heard about in your school days Garo, Khasi and Jaintia. These are the hills. ठीक है, these three hills are there in Meghalaya. These three hills brings large amount of water, rain in a large quantity, and that's why the two places, one is called Cherrapunji and other is called Mawsynram, are situated at this Garo, Khasi and Jaintia. Yes or no? I'm sure you are aware about it. But what you should also know apart from this information कि भैया वर्ल्ड में सबसे wettest place कौन सा है? The wettest place on this earth is Mawsynram. क्या नाम है उसका? Mawsynram. ठीक है, that's a wettest place, not Cherrapunji. Cherrapunji comes at number 2. ठीक है, what you should know is about NGT. What is NGT? It's a tribunal. It's a national green tribunal. It's a quasi-judicial body. Remember, tribunal is basically a quasi-judicial body. ठीक है, it was established under National Green Tribunal Act 2010, established on 18th October 2010. ठीक है, remember this. ठीक है, and more importantly, who is the current chairman of NGT? What does NGT do? All cases pertaining to climate change, environment, ecology will go to NGT, and NGT will ensure the speedy disposal of those environment related cases. The current chairman of NGT is Justice Adarsh Kumar Goel. Someone who is there in front of you, A.K. Goel. Justice A.K. Goel is the current chairman of NGT. Okay, question number 4. The Simlipal Tiger Reserve is located in which state of India? Recently, in the Simlipal Tiger Reserve, there was a kind of attack took place. The foresters were visiting this tiger reserve. They were fighting against poachers, and poachers attacked one of the forester, and the forester was killed. And that's why this is in the news. We are referring to the Simlipal Tiger Reserve, which is situated in Odisha. Now, what is important for us? The important part is that India में tigers के बड़े नंबर है. Yes or no? Recently, you can say tigers का calculation हुआ and we got a number of 2022 which is 3169, sorry 3167. That is the number.
ओके, आपको पता होगा हमारा प्रोजेक्ट टाइगर के 50 इयर्स कंप्लीट हुए हैं। कितने साल कंप्लीट हुए हैं? 50 साल। तो कब बना था प्रोजेक्ट टाइगर? 1973। यस और नो? द टाइगर का स्टेटस क्या है? IUCN स्टेटस के मुताबिक it is endangered species. What is IUCN? International Union for Conservation of Nature. उनके एक रैंकिंग बनती है, उसके मुताबिक टाइगर का जो स्टेटस है दैट इज एंडेंजर्ड। साइट्स के मुताबिक, CITES is a convention on international trade on endangered species, उसमें वो अपेंडिक्स 1 में आता है। और इंडिया का वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट के अंदर ये शेड्यूल 1 और शेड्यूल 4 में आता है, जिसकी वजह से टाइगर का शिकार करना बैंड है। और इसीलिए वो पोचर्स को पकड़ने के लिए, रोकने के लिए फॉरेस्टर्स गए थे और आमने सामने लड़ाई हो गई और उस लड़ाई में फॉरेस्टर्स की मौत हो गई। बुरी बात है, अच्छी बात नहीं है, ठीक है। तो टाइगर्स के बारे में ये जानकारी होनी चाहिए आपको। वर्ल्ड टाइगर डे कब मनाया जाता है? 29 जुलाई। 29 जुलाई को वर्ल्ड टाइगर डे मनाया जाता है। आज की तारीख में भारत में 3167 number of tigers are there. There is NTCA, National Tiger Conservation Authority. उन्होंने 1973 में प्रोजेक्ट टाइगर बनाया था। ओके, याद रहेगा दोस्तों, आज उसके 50 इयर्स कंप्लीट हुए हैं। प्लीज उसको नोट करिएगा, that is very important for you to note. Question number 5, the High Court in which state has ordered deployment of central forces in all districts of the state ahead of their panchayat elections. दोस्तों, elections are very important. Free और फेयर वे में इलेक्शंस होना वो बहुत बड़ी बात है, ठीक है दोस्तों। देश में अलग-अलग इलेक्शन कमीशन होते हैं, ठीक है ना। देश में एक सेंट्रल इलेक्शन कमीशन है जो 5 इलेक्शंस करवाते हैं। कौन से 5 इलेक्शन करवाएंगे? President, vice president, Lok Sabha, Rajya Sabha, state legislative assembly, ठीक है। और जो भी पंचायत म्युनिसिपालिटी का इलेक्शन है वो करवाएंगे स्टेट इलेक्शन कमीशन। याद रहेगा ना दोस्तों, क्लियर है ना, ठीक है, कोई कंफ्यूजन नहीं है, वेरी गुड, ठीक है। अभी तक 6 लोगों की मौत हो गई है उस पर्टिकुलर स्टेट में जहां पे पंचायत इलेक्शन लगाया जा रहा है। और ध्यान रहे, ये समझना, पंचायत इलेक्शन किसके अंडर में? स्टेट इलेक्शन के हाथ में। और वहां पे हाईकोर्ट बोल रही है कि सेंट्रल गवर्नमेंट के फोर्सेस आने चाहिए। तो एक क्लैश दिख रहा है, ठीक है, कि सेंट्रल फोर्सेस क्यों वहां पे डिप्लॉय हो जब स्टेट का इलेक्शन है और सेंट्रल का कोई रोल नहीं है उसके अंदर। सही बात है ना, ठीक है। तो ये बात हो रही है वेस्ट बंगाल में और उसका काफी बड़ा प्रोटेस्ट चल रहा है। तृणमूल कांग्रेस की इसको अपोज कर रही है कि ये गलत बात है। सेंट्रल आर्म फोर्सेस वैसे ही मणिपुर में कुछ काम नहीं कर पा रही है। मणिपुर में इतना बड़ा बवाल है, इतना बड़ा झगड़ा हो रहा है और कुछ हो नहीं रहा है और फिर ये लोग यहाँ पे भेज रहे हैं, क्या होगा, है ना, हम ही संभाल लेंगे, ऐसा कहा। पर हाई कोर्ट बोलती है ना बेटा, ऐसा नहीं कर सकते। उन्होंने कहा कि भैया ये कैसे भी करके आपको यहाँ पे सेंट्रल आर्म्ड फोर्सेस लगानी है। बात पहुंची है सुप्रीम कोर्ट में and we will see what is the outcome of Supreme Court on this matter. Question number 6. In an unexpected move, the secretary of which union ministry has quit his position for very personal reasons and decided to return to parent organization. इन्होंने कौन सी यूनियन मिनिस्ट्री छोड़ी? He left the Union Ministry of Science and Technology. ठीक है, अच्छा आप ये पूछेंगे कि क्या सर ऐसा सवाल एग्जाम में ज़रूरी है? एग्जाम में ज़रूरी नहीं है, ठीक है, कि सेक्रेटरी किसने क्विट कर दिया, ठीक है, पर आपको ये पता होना चाहिए that there are ministries available, what is the role of the ministry, and the ministry का एक मिनिस्टर होता है और एक परमानेंट पर्सन होता है जिसको बोलते हैं secretary. Yes और no, that's very important. Okay, coming to question number 7. Question number 7 बोलता है who has, who was serving as a prime minister of the country in June 2001, जब मणिपुर में बड़े प्रोटेस्ट हो रहे थे और ऐसा ही एक सिविल वॉर जैसी सिनारियो क्रिएट हो गई थी और 10 दिनों में ये प्राइम मिनिस्टर साहब ने क्विकली सॉल्यूशन लेकर आए थे। हम बात कर रहे हैं प्राइम मिनिस्टर अटल बिहारी वाजपेयी। कौन थे ये prime minister? Atal Bihari Vajpayee. Yes no? पर हमारे अभी current prime minister is silent on the Manipur issue, कुछ बोल ही नहीं रहे। He, he was on a visit to Japan, Papua New Guinea, Australia when Manipur was on the boil. Return होने के बाद भी उन्होंने कुछ नहीं किया। हाँ, होम मिनिस्टर साहब गए, मणिपुर का जो प्रॉब्लम है वो होम मिनिस्टर की, होम मिनिस्ट्री के अंडर में आता है, तो वो काम कर रहे हैं ऐसा लग रहा है, पर फिर भी कहीं ना कहीं तो लड़ाई हो रही है ना। तो आपको बताना है कि ये मणिपुर की लड़ाई, मणिपुर की लड़ाई किसके बीच में है, है ना, कौन सी ट्राइब्स के बीच में है, and what is the main reason for this लड़ाई। Okay, great. Question number 8, USA has issued visa restrictions on the citizens from which country for that country's recent anti-gay law, जो पनिश करता है होमोसेक्सुअलिटी को to that level of death penalty. Recently इस कंट्री ने होमोसेक्सुअलिटी को बैन किया है और उसको पनिशमेंट माना है, क्रिमिनल एक्टिविटी मानी है। इंडिया भी क्रिमिनल एक्टिविटी मानता था। Section 377 of IPC was, you can say, uh, there, which was allowed, मतलब which was, you can say, putting people into jail primarily for having, you can say, same sex relationship. हम बात कर रहे हैं उस कंट्री का जो है युगांडा, रिसेंटली उसने ऐसा किया है। आपने देखा होगा इंडिया ने तो बड़ा बदलाव लेकर आए, वॉशिंगटन ने, that is USA ने, युगांडा के लोगों को ये अमेरिका आने में वीजा का रिस्ट्रिक्शन लगा दिया। यू, यू, युगांडा ने एक नया लॉ लास्ट महीने लिया था जहां पे होमोसेक्सुअलिटी को इन्होंने पनिश किया था। Coming to Indian scenario, India में 1861 में जब ब्रिटिशर्स आईपीसी बना रहे थे तो उन्होंने आईपीसी में धारा 377 डाली थी, जिसके द्वारा होमोसेक्सुअल एक्टिविटीज को against the order of nature बोलकर उसके ऊपर उन्होंने पेनल्टी क्रिमिनल घोषित कर दिया था। 1977 में शकुंतला देवी ने इंडिया में होमोसेक्सुअलिटी के ऊपर पहली स्टडी करी थी by the name of the world of homosexuals. 1994 में, ठीक है, होमोसेक्सुअल लोगों को पहली बार you can say voting right मिले, ट्रांसजेंडर को पहली बार वोटिंग राइट मिले। 2014 में सुप्रीम कोर्ट ने यह रूल किया that transgender will be treated as a third gender apart from male, female, then transgender. In 2017, Supreme Court gave LGBTQIA community a freedom to safely express their sexual orientation. ठीक है, तो उनको राइट टू प्राइवेसी के तहत ऐसा बोला कि if people are involved in a private activities, ठीक है, it's their right to privacy, we cannot do anything against that. And then सबसे महत्वपूर्ण चीज आई 2018 में 6 सितंबर को, जब सुप्रीम कोर्ट ने सेक्शन 377 को निकाल दिया और बोला कि होमोसेक्सुअल एक्टिविटी अगर कंसेंशुअल है तो कोई क्राइम नहीं है। फिर 2019 में पार्लियामेंट ने transgender persons protection of rights act establish किया। भारत में सेम सेक्स मैरिज के ऊपर काफी डिमांड हो रही है, तो आपको इस मुद्दे के बारे में पूरी जानकारी होनी चाहिए। अमेरिका ने, ठीक है, अपने एक नए लॉ के द्वारा, ठीक है, सेम सेक्स मैरिज को लीगल घोषित कर दिया, फेडरल लॉ बना दिया, ठीक है। 2015 में उनके सुप्रीम कोर्ट ने उसको एक्सेप्ट कर दिया था, अभी 2023 में लॉ के द्वारा उन्होंने ऐसा कर दिया। So that is very important. India का कहानी पता होना चाहिए, युगांडा का कहानी पता होना चाहिए। Yes no. Question number 8, according to WHO, how many people worldwide have diabetes? Remember, diabetes is on the rise. Large number of people are getting troubled by this diabetes. Diabetes एक बड़ा बीमारी लोगों में फैल रहा है और ये 420 2 मिलियन ऐसा नंबर है जो WHO ने अभी बताया। And the last question for the day, which Formula One team does Lewis Hamilton represent? Lewis Hamilton जो अभी बड़ा रिकॉर्ड बनाया उन्होंने, ठीक है, वो मर्सिडीज को रिप्रेजेंट करते हैं, ठीक है। उन्होंने फास्टेस्ट टाइम, है ना, जब वो एक प्रैक्टिस कर रहे थे कैनेडियन ग्रैंड प्रिक्स की मॉन्ट्रियल में, तब उन्होंने एक फास्टेस्ट टाइम का you can say clock किया। That's a record he has made. I hope this is clear. समझ आया दोस्तों, है ना? आपको पता होना चाहिए एफ वन की रेसेस के बारे में, ठीक है। क्या आपको पता है कि इंडिया से एफ वन के ड्राइवर, फेमस ड्राइवर्स कौन है? ठीक है, अगर पता हो तो बताइए मुझे कमेंट बॉक्स में। I hope the session is wonderful, पसंद आ रहा है सबको। अगर पसंद आ रहा है तो कमेंट बॉक्स में बताइए कि yes sir, this is wonderful, I can continue to provide you on a daily basis. Okay, thank you, have a good day.